दिल्ली से आशुतोषाम्वरी की एक शिष्या लखनऊ आई हुई हैं और वह चौंकाने वाली बातें आशुतोषाम्वरी को लेकर कर रही हैं।
मेरा नाम आराध्या है।
सुनिए।
मैं परम पूजनीय परम वंदनीय माँ आशुतोषाम्वरी जी की शिष्या, लेकिन उनमें से एक अनुभूति जो मैं अभी रखने जा रही हूँ कि कुछ दिन पहले, ये 2000, मतलब 2-3 साल पहले की बात है, तो हमें जो है हमारा पेट में जो है थोड़ा सा दर्द हुआ, तो हमने माँ से बात की। माँ ने कहा कि जो है कोई नहीं, एक बार चेकअप करवा लो। तो यहीं लखनऊ में जो है हॉस्पिटल है, उसमें हमने चेक करवाया, तो वहाँ उन्होंने अल्ट्रासाउंड और ये जो है सीटी स्कैन वगैरह जो भी होना था वो सब किया। उन्होंने बोला कि तुम्हें, आपको जो है कैंसर है। तो फिर हम थोड़ा घबरा गए, मैं कैंसर का नाम सुन के। लेकिन जैसे मैं आश्रम में आई, सारा टेस्ट करवा के, माँ ने कहा कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें कोई कैंसर नहीं है। तो हम 40 दिन तक माँ के पास उस समय थे। मेरा जो वेट है वो 30 किलो रह गया था और 40 दिन में हमने कोई भोजन नहीं किया। सुबह आधा कप पानी माँ जो हमें देती थी, शाम को देती थी बस। और 40 दिन तक हमारी ऐसी हालत थी, लेकिन हमारी ऊर्जा माँ की कृपा से बनी हुई थी। फेस पे मतलब सभी कहते थे कि कोई ऐसा लग नहीं रहा कि आप माँ जो है 40 दिन से आपने भोजन नहीं किया। फिर माँ ने हमें जो है बोला कोई नहीं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। माँ ने स्वयं मुझे भेजा कि दिल्ली जाओ, वहाँ एक बार चेकअप करवाना। फिर से हम गए, दिल्ली में भी कम से कम 3-4 हॉस्पिटल में गए थे। तो सभी ने कहा कि मतलब कितनी बड़ी मूर्खता आप कर रहे हो कि 3 महीने का भी जो आप इससे ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकते। तो फिर हम राजीव गांधी में गए और जब हम यहीं थे इसमें जानकीपुरम में, लखनऊ में, तो उस समय जब मेरी ऐसी स्थिति थी तो मुझे, मैं ध्यान में जैसे बैठती हूँ, मुझे काल नज़र आता है और जो काल है वो बोलता है कि तुम्हारा समय आ गया है, तुमने चलना है। मैं उनको उसको बोलती हूँ कि मेरा समय कैसे, मेरे माँ मेरे साथ हैं, तुम कैसे लेके जा सकते हो मुझे। तो जैसे मैंने ये बोला वो वापस चला गया। लेकिन जैसे हमारा ऑपरेशन का समय आता है दिल्ली में, उसके 2-3 दिन पहले यहाँ पे साध्वी जी हैं, वो एक अनुभव देखती हैं ध्यान में जब बैठती हैं कि हम मेरा ऑपरेशन हो रहा है और उस समय डॉक्टर खड़े हुए हैं, ऑपरेशन कर रहे हैं और मैं, मेरे प्राण निकल रहे हैं, मैं मृत्यु की गोद में जा रही हूँ। लेकिन उसी समय फिर मेरी माँ साक्षात स्वयं डॉक्टर के रूप में खड़ी होती हैं और मेरा ऑपरेशन कर रही होती हैं और उसी समय जो है मेरे प्राण वापस आ, वापस आ गए हैं। ये यहाँ पर एक जो साध्वी जी हैं वो अनुभव अनुभव देख रही हैं यहाँ पे। लेकिन जैसे मेरा ऑपरेशन हुआ और उसके बाद मैं घर पे आई, फिर से मुझे जो है काल नज़र आता है और उस समय काल ये नहीं बोलता कि तुम्हारा समय आ गया, उस समय काल हमारी माँ साक्षात नज़र आ रही हैं खड़े हुए, उनके चरणों में दंडवत प्रणाम करते हुए और जो है ऐसे हाथ जोड़कर वो लौट जाता है.
28 जो बताया जा रहा है कि 28 तारीख को उनका एक महीना हो जाएगा तो लौट आएंगी, आपको पूर्ण विश्वास है?
मुझे पूर्ण नहीं, मुझे 200% विश्वास है.
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18.